आपको माई यूटूब चैनल नंदन ब्लोगर में आपको श्वागत है आज हम जो है हम तो ऐसे मंदिरों को दर्सन आपको कराते रहते हैं आज जो कि मुख्य ध्रोहर जो कि मंदिर है वह समस्ती पूर के शमर्था कल्यानपूर में हम बता दे पोखर है बगल में और इधार शामने मंदिर है तो हम आपको मंदिर का भी दर्शन क्राइँगे यह जो है पुराना है और इस पर जो कलाकारी देखेंगे जो कि अभी के ज़ntyवाना में वह शंभव नहीं है अभी के שמै में जो है शंभव वो नहीं है लेकिन आप देखेंगे इस वीडियो में इतनी कलाकारी जो है गहराई से किया गया है और लखक Sum तो साल पहले समझ सकते हैं तो हमारे वीडियो में बने रहेंगे धन्यवाद हम मंदिर का बाहरी नजारा दिखा रहे हैं देखिए कितना सुंदर उपर दिखाएं हम देखिए ये कलाकारी जो अभी शमभब नहीं हम बता दिए हैं वीडियो में देखिए इतनी कलाकारी जो है गहराई से और पांच सल पहले आगर आप आते हैं तो इससे भी बेहतर कलाकारी मिलता तो तूट हो गई है तो उसको मरमत किया गया है इससे बना है उसी के तरफ पर लेकिन इसके अंदर में जो है इसे पहले बहुत ही अलग नजा रहा था यहां देख रहें बहँत ही शुंदर नहीं गई يह क्जिशना टारी को बाल्वला लता उन लंग ऑए इस STEPH धा था पूरा क्लाकारी यो अभी संभव अभी नहीं है उस समय में उजी है? जैसे उपर मोई लगाया हूआ, इसमें भी थाव सहें लगाया हूआ जैसे उपर का और यह मंदिर के अंदर में हैं, बहुत ही शुंदर कलाकारी है, यह देखिए, उस जवाने की यह शुव कलाकारी इधर, जोटे-चोटे मुड़ी हैं, चारो तरफ, यह उस जवाने की देखते हूँ हमारा आवाज जो है, इस तरह के, जो मंदिर बना करते थी दिख रहें, हमारा आवाज आपको जो है, गुंज रहा आपका, यह इस तरह का, जो उपर देखिए कलाकारी है, यह गुंबद और यह बनावट के कारण ऐसा है, कि मेरा आवाज जो है, गुंज रहा है, यह बहुत ही धरोहर है, यह सब पुराणी जो है, यहां के लोगों परकरार रखा है, तो हम यहां के लोगों को थन्देवाल देना चाहूँगा, कि इस तरह की विवस्ता जो है, बहु जगत धवस्त हो गई है, यह तो 100-200 साल कुराना है मंदिर, लेकिन यहां जो है, कलर फेंटिंग करकर के बहुत सुंदर्द तरीके से सजाया गया है, जै म झाला न दो है, यह जो हुना है, बहुटुसी समय का, यह तकिए सब भी बनाया था जैसाा पहले पनाता का वालत जाइनिक tai ौ यह लोग यहां के ग्रामिन थे जो कि मंदर के बारे में विश्तरिस जानगाडी दिये और मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग कॉमेंट करके जरूर बताएंगे धन्यवाद और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सुस्क्राइब जरूर परें